अस्सलाम वालेकुम। हम लोग class_2nd के बुक शुरू किए हैं और इसमें हम लोगों ने बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ लिए हैं। कल की वीडियो में हम लोगों ने चैप्टर नंबर 4 पढ़ा था और इस उसी की एक्सरसाइज आज हम लोगों को पढ़ना है। चैप्टर नंबर 4 में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो माँ होती है वो बच्चे को क्या-क्या दुआ देती हैं, क्या-क्या नाम से मुखातिब करती हैं, क्या-क्या उसको अच्छे से बोलती हैं। तो इस ये हम लोगों ने पढ़ा था। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं यहाँ आई बटन पर मेंशन कर दूँ कि आप वहाँ जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। और इसकी एक्सरसाइज देख लेते हैं कि क्या है। देखिए, सबसे पहले पढ़िए और लिखिए। तो मासूम वर्ड मतलब होता है भोला भाला। हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि मासूम वर्ड होता है, एक पढ़ा था नज़म में अभी, भोला भाला उसका मतलब होता है। फिर है सेहत, सेहत मतलब होता है तंदुरुस्ती। उसके बाद है उम्दा, उम्दा मतलब होता है अच्छी। फिर है बोल बाला, बोल बाला वर्ड मतलब होता है मशहूर। हक मतलब होता है खुदा। पैरों मतलब होता है ताबेदार। फिर है बंदा मतलब होता है गुलाम। ये हम लोगों ने कल की वीडियो में पढ़ा था, उसी का आज वो हम लोग वर्ड मीनिंग पढ़ लें। फिर देखिए कि सवालात के जवाब दीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, आंखों का तारा कौन है? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि बच्चा है, तो यहाँ पर लिख देंगे बच्चा। आंखों का तारा कौन है? बच्चा। फिर है बच्चे की सूरत कैसी है? तो पीछे हम लोगों ने पढ़ा था कि मासूम हो सूरत, तो यहाँ पर लिख देंगे मासूम। बच्चे की सूरत मासूम है, देखिए मासूम। फिर हमेशा किसका साया रहने की दुआ की गई है? देखिए यहाँ पर साया खुदा का तुझ पर हमेशा, तो यहाँ पर लिख देंगे खुदा। क्या लिख देंगे? खुदा। फिर है बड़ों के लिए बच्चा क्या करेगा? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि नाम रोशन करेगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे नाम रोशन करेगा, नाम रोशन करेगा। देखिए हम लोगों ने अच्छे से क्वेश्चन आंसर को लिख लिया। और फिर कालम अलिफ और बे को मिलाकर शेर पूरा कर दिया। हक का हो बंदा पैरो नबी का, इसको कर दिए। फिर राजी हो तुझसे अपने पर आए, इसको कर दिए। फिर हर, हर एक को तू, हर एक को हो तुझ पर भरोसा, इस पर कर दिए। फिर और कौम का हो तू दोस्त सच्चा, इस पर कर दिए। देखिए हम लोगों को इसमें भी कंप्लीट कर लिए हैं। उसके बाद माँ ने अपने बच्चे को क्या क्या दुआएं दी हैं, इसमें से चार लिखना है, तो यहाँ पर लिख देंगे फूले फले तू, फूले फले तू और बातें करे तू, फूले फले बातें करे तू, करे तू। उसके बाद है दिन रात सुख हो तुझको ना दुख हो, दिन रात सुख हो तुझको ना दुख हो, तुझको ना दुख हो। देखिए हम लोगों ने इसमें से चार जो दुआ थी वो हम लोगों ने ढूंढ कर लिख ली है और इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली है और इसको अच्छे से समझ लिया। आप लोगों को जो भी समझ में नहीं है आप कमेंट में बताइए, मैं उसका ज़रूर सॉल्यूशन दूंगी। और आप लोग इसको अपनी नोटबुक में अच्छे से उतार लीजिए तो आप लोगों को बहुत आसानी होगी आगे का सबक पढ़ने में। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।